नमस्कार। इस वीडियो में हम गर्भावस्था में होने वाली मुख्य परेशानियों और उसकी होम्योपैथिक दवा की चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। गर्भावस्था स्त्रियों की एक ऐसी अवस्था है जिसमें उन्हें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इस स्थिति में थोड़ी सी असावधानी बड़ी समस्या पैदा कर देता है। अब गर्भावस्था के कुछ मुख्य लक्षण और उसकी होम्योपैथिक दवा को देखते हैं। सबसे पहली Arnica montana 30। गर्भावस्था में गिर जाने से या किसी दूसरे कारण से कमर पेडू में चोट लग जाने से अगर रक्तस्राव होने लगे, गर्भपात होने की संभावना पैदा हो जाए तो इस दवा के सेवन से बहुत लाभ होगा। कभी-कभी बच्चे के पैदा होने के बाद बच्चेदानी के सड़ने से मवाद आने लगती है और उसमें से बदबू भी आती है। इस कारण से बुखार भी होने लगता है। इन लक्षण में आप Arnica montana 30 पोटेंसी की 2 बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में 2 बार कुछ दिन दें, बहुत लाभ मिलेगा। Sabina 30। गर्भ ठहरने के तीसरे या चौथे महीने में गर्भपात हो जाता हो, उसके बाद बहुत मात्रा में चमकीला और लाल रंग का रक्तस्राव होता हो, कभी-कभी थक्के के समान रक्तस्राव होना, साथ में कमर, पेडू और पेट में बहुत दर्द होना, तो ऐसे लक्षण में Sabina 30 पोटेंसी की 2 बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में 2 बार कुछ दिन लें, गर्भपात की संभावना खत्म हो जाती है। सीपिया 30। अगर गर्भ के 5वें से 7वें महीने में किसी महिला को गर्भपात हो जाता हो और बच्चादानी बाहर निकल आती हो, साथ ही बहुत कमजोरी आ जाती हो, तो सीपिया 30 पोटेंसी की 2 बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में 2 बार कुछ दिन लें, गर्भपात की संभावना खत्म हो जाती है। कॉकुलस इंडिकस 30। गर्भावस्था के आरंभ में जब मॉर्निंग सिकनेस हो, उल्टी मितली आने की बार-बार इच्छा होती हो या हो जाया करती हो, साथ में खाने की गंध से भी उल्टी करने की इच्छा हो जाती हो, तो कॉकुलस इंडिकस 30 पोटेंसी की 2 बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में 2 बार लें, बहुत ही लाभ मिलेगा। जेल्सीमियम 30। बहुत देर तक लेबर पेन होने के बाद भी बच्चेदानी का मुंह नहीं खुल रहा हो, देरी हो रही हो, दर्द नीचे की तरफ ना होकर ऊपर की तरफ हो रही हो और बच्चेदानी में सूजन हो, सिकुड़ने की शक्ति नहीं हो और इसी कारण बच्चे की थैली बाहर नहीं खिसक रही हो, जरायु मुख पर रुकी हो, तो जेल्सीमियम 30 की 2 बूंद से लाभ हो जाता है। पल्सेटिला 30। बच्चा पैदा होते समय दर्द रुक रुक कर हो, कभी कम कभी ज़्यादा हो, कभी दर्द बिल्कुल ना हो और इस कारण जरायु का मुंह नहीं खुल रहा हो और बच्चा आगे की तरफ नहीं बढ़ रहा हो, कभी-कभी बच्चा पैदा होने के बाद बच्चे का नाल जल्दी बाहर नहीं निकलता और बहुत अधिक रक्तस्राव होता है। ऐसे लक्षण में पल्सेटिला थर्टी की दो बूंद से लाभ हो जाता है। सिकेल कौर थर्टी, जब प्रसव के समय दर्द बहुत कम और धीरे धीरे हो, कभी-कभी दर्द बिल्कुल ना हो, जरायु कोमल और थुलथुला बना रहे, दर्द कमर से शुरू होकर पेट में अस्थायी हो जाता है और इस कारण प्रसव में देरी होने लगती है। जब तक जरायु का मुंह खुल जाए और दर्द तेज़ ना हो तब तक इस दवा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जैसे ही जरायु का मुंह खुल जाए और दर्द मालूम होने लगे, इस दवा की एक खुराक देने से बच्चा तुरंत पैदा हो जाता है और अधिक रक्तस्राव भी नहीं होता। सिकेल कौर थर्टी की दो बूंद जीभ पर दे देने से अनावश्यक परेशानी से बचाव हो जाता है। कॉलीफाइलम थर्टी, बार बार गर्भपात यूट्रस की कमजोरी के कारण हो जाए या गर्भपात की संभावना हो और यूट्रस और पेडू में दर्द के साथ थोड़ा थोड़ा ब्लड आता हो, यूट्रस अपने स्वाभाविक आकार में नहीं आए, कभी-कभी जरायु पीछे की तरफ घूम जाती है, कमजोरी के कारण जरायु बाहर निकल जाए और दर्द हो तो कॉलीफाइलम थर्टी के सेवन से लाभ मिल जाता है। ब्रोनिया थर्टी, इस दवा को हम मिल्क फीवर के नाम से भी जानते हैं। बच्चा पैदा होने के बाद अक्सर स्तन में दर्द, सूजन और कड़ापन के साथ बुखार भी हो जाता है। रोगिणी हिलना डुलना नहीं चाहती, हिलने डुलने से तकलीफ बढ़ जाती है। ऐसे लक्षण में ब्रोनिया थर्टी की दो बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में दो बार कुछ दिन देने से बहुत लाभ मिल जाता है। एकोनाइट थर्टी, किसी भी प्रकार से डर जाने के कारण गर्भपात होने की संभावना हो, बच्चा पैदा होते समय रोगिणी बहुत बेचैन हो, साथ में मृत्यु जैसा भय हो, बार बार पानी पीती हो, दर्द सहन नहीं कर पा रही हो, तो ऐसे में एकोनाइट थर्टी की एक खुराक बहुत लाभ दे देता है। बताया गया लक्षण मिलने पर आप निसंकोच दवा का सेवन कर सकते हैं या सुयोग्य होम्योपैथिक डॉक्टर से भी परामर्श ले सकते हैं। सभी दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे मिल जाएगा। अगर आपको समझने में किसी तरह की परेशानी है या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी पुराना रोग है जो ठीक नहीं हो रहा तो आप कमेंट में उस रोग के बारे में बताएं। अगली वीडियो में उस रोग की होम्योपैथिक दवा के बारे में बताया जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।